आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, प्रश्न दिया हुआ है स्तनधारियों में पाचन एवं अवशोषण के संदर्भ में निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। ठीक है, निम्न में सत्य तथा असत्य को पहचानिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, तो पहला कथन क्या है हमारा, कुफ्फर कोशिकाएँ व ग्लिसन सम्पुट दोनों स्तनी यकृत में पाए जाते हैं। तो कुफ्फर कोशिका क्या होती है? कुफ्फर कोशिका जो है, कोशिका ये इन्हें क्या कहते हैं, भक्षाणु कोशिका भी कहते हैं। यानी ये अणु कोशिका, ये जो बाह्य कोई भी कोई संक्रमण या किसी तरह का जीवाणुओं का संक्रमण होता है तो उनकी कोशिकाओं को उनका भक्षण कर लेती है और संक्रमण से बचाती है। तो इन्हें क्या कहते हैं, भक्षाणु कोशिका यानी फैगोसाइट सेल्स। ठीक, और ये कोशिका का भक्षण कर लेती है। किसी भी प्रकार का संक्रमण को फैलाने वाली कोई भी कोशिका हो उनका ये कोशिका भक्षण करती है। ठीक, और ये यकृत में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती है? यकृत में। दूसरा है हमारा ग्लिसन सम्पुट। इसे ग्लिसन नामक वैज्ञानिक ने खोजा था, इसलिए इसका नाम ग्लिसन रखा गया है, ग्लिसन सम्पुट या ग्लिसन कैप्सूल। ठीक, और ये भी यकृत में पाया जाता है। तो हमारा जो पहला कथन है वो पूर्णतः सत्य है। ठीक, तो दूसरा क्या कह रहा है, दांत विन्यास में गर्तदंती दांत का अर्थ होता है कि दांत जबड़े के की अस्थि में के खांचों में लगे होते हैं। ठीक है, तो गर्तदंती दांत जो होते हैं वो जबड़े की अस्थि में लगे होते हैं, वो जबड़े में पीछे की तरफ होते हैं। ठीक, तो हमारा ये वाला कथन भी जो है गर्तदंती दांत, तो गर्तदंती दांत क्या होते हैं, गर्तदंती, गर्त दंती का अर्थ क्या है, गर्तदंती। ठीक, गर्तदंती देखिए जो हमारा मुख है उसके अंदर क्या है, मुख गुहा। उस मुख गुहा में क्या है, कई प्रकार के दांत हैं, दांत उपस्थित हैं तथा जीभ है, तथा जीभ ये पेशीय जीभ है। ठीक, पेशियों की बनी हुई जीवा है। ठीक है, ये जो दांत है ये एक सांचे में, मुख के अंदर सांचे में यानी जबड़े में, जबड़े में एक सांचा होता है, जबड़े में एक सांचे में ढले हुए होते हैं, सांचे में लगे होते हैं। ठीक है, तो ये जो पूरी प्रक्रिया है मुँह के अंदर गुहा में जो दांतों का लगा होना, जिस तरह से वो लगे होते हैं, इसे क्या कहते हैं? गर्तदंती। इसे कहते हैं गर्तदंती, यानी एक गर्त के अंदर दांत जो है वो ढले हुए हैं या फिक्स है, ठीक, इसे गर्तदंती कहते हैं। जबड़े के गड्ढे में धसे हुए दांतों को गर्तदंती कहते हैं। तो हमारा जो दूसरा कथन है कि दांत जो है वो दांत विन्यास में गर्तदंती का अर्थ है दांत जबड़े की अस्थियों में की खांचों में लगे होते हैं। तो हमारा ये कथन सत्य हो गया पूर्णता, ठीक है। तीसरा कथन क्या कह रहा है? तीसरा कथन है मानव में तीन जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती हैं, जिनमें से पैराटिड जीवा के नीचे स्थित सबसे छोटी ग्रंथि है, ठीक है। मानव में तीन लार ग्रंथि पाई जाती है, ये कथन जो है ये बात सही है, ठीक। लार ग्रंथि कितनी होती है? लार ग्रंथि तीन होती है, तीन प्रकार की लार ग्रंथि होती है, लार ग्रंथि, ठीक है। ये कितनी प्रकार की होती है? ये तीन प्रकार की होती है, ठीक। ये लार ग्रंथि अधोजिह्वा, अधोहनु तथा पैराडाइट पाई जाती है। ये कौन कौन सी है? अधो जिह्वा, अधोहनु, अधोहनु तथा पेरोटिड, ठीक है, पेरोटिड पाई जाती है। पेरोटिड जो है वो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और ये कान के पास स्थित होती है। ये छोटी ग्रंथि नहीं होती पेरोटिड, ये सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। पेरोटिड सबसे बड़ी ग्रंथि है, बड़ी ग्रंथि है तथा ये कहाँ पाई जाती है? कान के समीप, ये कान के समीप पाई जाती है, कान के समीप। जबकि अधोहनु जो है वो मध्य आकार की होती है और अधोजीवा जो है वो सबसे छोटे आकार की होती है। अधोहनु ये मध्य आकार की होती है, मध्य, ठीक है, मध्यम आकार की। और जो अधोजिह्वा है ये सबसे छोटी होती है, अधोजिह्वा ये सबसे छोटी होती है, ठीक है। तो जो हमारा तीसरा कथन है वो क्या कह रहा है? कौन सी लार ग्रंथि छोटी है? पैराटिड, ये जीवा के नीचे स्थित होती है। तो ये कथन जो है हमारा गलत है, ये कान के समीप स्थित, ये कान के समीप स्थित होती है और ये सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, ठीक है। तो हमारा ये कथन गलत हो गया। चौथा कथन क्या कह रहा है? जाइमोजन निष्क्रिय एंजाइम पेप्टिक कोशिकाओं का स्राव नहीं है, ठीक है।
तो जो जाइमोजन या प्रो एंजाइम का श्रावण जो है पौष्टिक कोशिकाओं या मुख कोशिका द्वारा किया जाता है। इसका श्रावण किससे किया जाता है? मुख कोशिका द्वारा। जाइमोजन या प्रो एंजाइम प्रो एंजाइम एंजाइम इसका इसका श्राव जो है, श्रावण कहाँ से होता है? मुख कोशिका से। मुख कोशिका द्वारा होता है, ठीक है? कोशिका द्वारा। तो हमारा चौथा विकल्प क्या कह रहा है कि पेप्टिक कोशिकाओं का श्रावण नहीं होता। पेप्टिक कोशिका या मुख कोशिका द्वारा इसका श्रावण होता है, ठीक? तो हमारा ये कथन भी गलत हो गया। तो हमारा उत्तर क्या होगा? सारे कथन सही है? नहीं। सभी कथन असत्य है? नहीं। एक व दो सही है, जबकि तीन और चार गलत है। तो विकल्प सी जो है हमारा उत्तर होगा। एक व दो सही है, जबकि तीन और चार गलत है। ठीक है, हम अपना उत्तर लिख लें। विकल्प सी जो है वो हमारे इस प्रश्न का उत्तर है। हमारा उत्तर क्या है? विकल्प सी। I hope आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।